जहां एक तरफ इस बार नाश्ता राशन बहुत ही कमाया है ऐसे में अब यहां जितने भी घर के सदस्य हैं वो एक दूसरे के लिए और खास कर विशाल, लव और शिवानी आपस में एक दूसरे के लिए कुर्बानी देते नजर आ रहे हैं जी हां आपने सही सुना यहां पर एक बात तो तय है कि घर के अंदर इन तीनों का बहुत ही प्यारा बॉन बना है और अब यहां देखने को मिला कि किस तरीके से जब आज सुभा सुभा पोहा सभी के लिए बना तो पोहा बेहत कम था और यहां विशाल और लवकेश ये कहने लग गए कि इतने से हमारा क्या ही होगा लेकिन यहां शिवानी ने अपने हिस्से का खाना भी इन दोनों को दे दिया दर असल उसने क्या किया उसने प्लेट तो लिये लेकिन उसमें बहुत ही कम खाना लिया और वहीं विशाल और लवकेश को ये बात जब पता चली तो उन्हें बहुत ही पूरा लगा लेकिन यहाँ एक बात तो तय है कि शिवानी लगातार अपने दोस्तों के लिए कुर्बानियां दे रही है और इसलिए अब उसने ये एक कुर्बानी दी आपको क्या लगता है कि क्या वागई में शिवानी दिल की बहुत अच्छी है वो अपने दोस्तों के लिए किसी भी हद तक जा सकती है और इसलिए अब यहाँ पर देखने को मिला कि उसने सुभा सुभा खुद अपने लिए बहुत कम ब्रेकफास लिया लेकिन वहीं हम आपको बता दे कि कल जब राशन आया था और शिवानी ने कहा कि मुझे लीची बहुत पसंद है हमारे गाउं में तो मिलती ही नहीं तब यहाँ पर विशाल और लव ने अपने हिस्से की लीची उसे दे दी थी तो यहाँ इन तीनों की दोस्ती वाकई में घर में चर्चा का विशे बन गई है और देखा जाए तो घर में हर कोई इनकी दोस्ती को अब अपने लिए खत्रा मानने लगा है और इसलिए जब देखो ये तीनों अब हर नॉमिनेशन में नॉमिनेट होते नजर आ रही हैं जिससे ये साफ हो जाता है कि घर के सदस से अब इनसे डरने लगे हैं आपको क्या लगता है इस बारे में? कमेंट में अपनी राय लिख कर जरूर बताएं लेकिन